हेलो एवरिवन दिस इस जेपी स्कीन्स कर पॉर्टेबल डायवड मशिन्स इसमें आपको 600 वाट 800 वाट एंड थाउजन वाट के टीन मॉडल मिलते हैं यह त्रिपल वेवलेंट डायवड मॉडल है मशिन को जैसे ही आप स्टार्ट करेंगे तो यहां पर आपको वेलकम स्क्रीन साथ में त्रिपल वेवलेंट थी वेजिंग्स नीचे एम्बेंस लाइट यह प्रॉब करने करने के लिए यहां पर सॉकेट है मशिन में आपको हैरी मोल, SHR, HR के तीन ओप्शन मिलते हैं यह उसका प्रॉब है, हैंडपीस यह हैंडपीस को होल करने के लिए यहां पर स्टेंड दिया गया है यह हैंडपीस को हैंड बेंग लगाया है यहां पर यह उसका प्रॉब है, इसमें आपको दो स्पॉर्ट साइड मिलते हैं एक है 15,17 का और दूसरा है 15,28 का, यह 15,28 का स्पॉर्ट डामेटर है यह एकदम लाइटवेट हैंडपीस है और दिखने में एकदम अच्छा है बेक साइड उसमें आपको एक मोनिटरिंग डिस्प्ले दिया गया है जहां पर आपको मशिन की वाटर्स, टेंपरेचर्स और कितने स्वाट्स अपने काउंट फायर गी हैंगो यहां पर दिखाएंगा ऐसा दिखता है उसका हैंडपीस यह कॉंटेकलेस हैंडपीस है जिसका बेनीफिट ही है तो यह स्कीन को बहुत ही कम खायर करता है यानि कि उसको जालाने के चांस बहुत ही कम है आप देख सकते हैं और इसका यह कूलिंग टिप से आगे गोल्डन वाला कि अग्दम अच्छा डिजाइन है कि कॉंपेक्ट एंड लाइट वेट हैं यह मस्निस का ओरल यू वियू है यह फॉंट साइड है में यह साइड व्यू हैं निच्छे की साइड यहां पर हेट वेंस यानि मस्निक जो हीट होती यह से वह ड्रेन भाह निकलती है कि यहां पर मसिन को करने के लिएzar ख़लडर दिया है यह उसकी screen है, जहां पर आपको तीन मिनू दिए गए है, HR, याने की हैरी मोल, यहां पर आपको body parts है, Neutral Skin Color, Water Monitoring, Temperature Monitoring, Total Shorts, Treatment Shorts, कुलिंग फिक्वेंसी एनरजी मसीन को स्टार्ट एंड स्टॉप करने के लिए और ब्याग जाने के लिए ऐसे स्क्रीन आती है स्कीन रिजिनेशन के लिए बॉडी पार्ट्स स्कीन कलर सेम वाटर मॉनिटरिंग, टेंप्रेचर मॉनिटरिंग टोटल स्ट्स टीटमेंट स्ट्स एनरजी, कुलिंग एन फिक्वेंसी दिया गया है दूसरा इसके इंदर शेचर है शेचर में आपको जो आपके लाजेट पार्ट एरिया है वहाँ पे आप उसको यूस कर सकते है उसमें भी सेम आपको बॉड़ी पार्ट्स है स्कीन कलर है सेंसर मॉनिटरिंग ऐसे दिखता हूँ उसका फंट व्यू मॉनिटरिंग करते है वाटर टेंपरेचर्स करंट्स सबको ऐसा दिखता हूँ और व्यू बैक साइड है मशीन को स्टार्ट स्टॉप करने के लिए में केबल लगाने के लिए पावत केबल यहां पर फूट पेडल दिया गया है यह मसींज की एम से भी है पीसे यह वाटर टिसी ए कुलिंग सिस्टम दिया गया है यह पानी इनलेट करने के लिए यहां पर यह पानी मॉनिटरिंग के लिए है आप देख सकते है यह ओवरफ्लो पानी का और पानी निकालने के लिए यहां पर फ्यूट दिया गया है यह रेट लोट जो आपको दिख रहा है वो पानी लेवल दिखाता है यह साइड प्लोफाइल व्यू है यह साइड प्लोफाइल प्लोफाइल प्लोफाइल